नमस्ते दोस्तों एस परमिला कीचन में आप लोगों का स्वागा थे हम दही मिर्ची आज बना रहे हैं हम दो चम्मच जीरा ले लेते हैं और नमक ले ले लेते हैं और सेंधा नमक हम तीनों को पीछ लेते हैं देखिया हमने पीछ लिया है और मिर्ची को हमने अच्छे से साप करके सुखा कर लिया है अब हम चीरा लगा लेते हैं उसमें इस तरह से बहुत तीखा मिर्ची है ये चोटा चोटा है और सारा मिर्ची को चीरा लगा लिया है अब हम उसमें जो मसाला पिसके रखे हैं नमक जीरा का उसको भर देते हैं देखे इस तरह से सारे मिर्ची में भर देंगे जैसे दाल चमल बनाया है तो छान ले और खा ले बहुत टेस्टी लगता है यह मिर्ची तीखा भी नहीं लगता खटा थोड़ा तीखा बहुत टेस्टी है तो सारे मिर्ची में मसाला भर लिये हैं एक पाव मिर्ची है थोड़ा सा मसाला बज गया एक पाव दही डाल रहा है पाव मिर्ची में और हम मिक्स कर देंगे देखे इस तरह से हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं क्योंकि मिर्ची छूप नहीं रहा है देखे थोड़ा गाढ़ा है दई थोड़ा सा और हम पूरे रात रखें हैं और तीन चार दिन अच्छे से सुखाएं कड़े धुबमा अब थोड़ा तेल डाल लेते हैं और तेल ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए क्योंकि जल्दी से अंदर से नहीं सीखे गाइस से धीमी धीमी सेकना है बहुत ही अच्छा लगता है तो इस तरह से चान लेते हैं चान लिया बहुत अच्छा लग रहा है कलर देखिए और हम अगर ज्यादा मिर्ची है तो हम कबर मा रख देंगे तीन चार दिन जग चलेगा सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों